दोस्तों, आपके अपने चैनल the exam time से आप सबका स्वागत है। दोस्तों, जैसा कि आप लोगों को पता है कि बीएसएससी का जो पेपर अभी मामला चल रहा है, लीक का मामला, तो इसमें आपको कुछ खबर यहाँ पर निकल कर आ रही है कि इसको किस तरह से लीक किया गया है और जो आपका बीएसएससी है उनके द्वारा किस तरह से वहाँ पर पकड़ में आया कि ये किस सेंटर से लीक हुआ है। तो ये आपका कोडिंग तकनीक जो यहाँ पर अपनाया गया है आयोग की तरफ से, तो उसके तहत से इसे जो पेपर लीक का है कि इस सेंटर से खुला है। तो इसके बारे में इस पूरे कहानी को हम देखेंगे यहाँ पर कि दरोगा का बेटा निकला mastermind, इस तरह से किस तरह से पकड़ा गया है, इस सभी चीज़ों को हम इस वीडियो में देखने वाले हैं। तो इसमें जो है तकनीकी के जरिए ई ओ यू को दो दिन में कामयाबी मिली है। मोबाइल बना फांस, सरगना तक पहुंची जांच एजेंसी। यहाँ पर आपका दिया गया है कि अजय ने नहीं, सॉल्वर ने वायरल किया था प्रश्न पत्र। तो यहाँ पर आपको देखने के लिए मिल रहा है इसमें क्या पूरी कहानी है, तो इसको हम लोग इस वीडियो में देखने वाले हैं। यहाँ पर आपको देखने के लिए मिलेगा कि आपको दरोगा पिता नहीं जानता था, पुराने नहीं जानता था बेटे अजय की करतूत। तो इस सभी को देखते हैं कि इस कहानी में किस तरह से पूरे जो खेल है उसको अंजाम दिया गया है। तो चलिए इसे हम देखते हैं। तो फर्स्ट ऑफ ऑल यहाँ पर आप देख सकते हैं कि ये बीएसएससी का है, दरोगा का बेटा निकला mastermind, कई और दबोचे गए इसमें और भी सरगना दबोचे गए हैं और उनकी खोज यहाँ पर जारी है। यहाँ पर कोडिंग की नई व्यवस्था से खुला पेपर लीक का राज। तो जो सभी जो पेपर अभी वहाँ पर आ रहे हैं तो पेपर पर सभी में कहीं पर बार कोड या इस टाइप का कुछ कोडिंग किया जा रहा है, जिससे मानिए कि वायरल किया जा रहा है, तो उससे ये स्कैन करके या उनका जो तकनीक होगा उसके तहत इसमें पता चल जाता है कि हर को हर सेंटर का जो अलग-अलग कोडिंग का वहाँ पर पेपर भेजा जा रहा है। तो जिस भी सेंटर से वो लीक हुआ होगा तो वहाँ का कोडिंग को स्कैन करने से उनको पता चल गया होगा कि इस सेंटर से लीक हुआ है। तो यहाँ फर्स्ट ऑफ ऑल यहाँ पर देख सकते हैं कि क्या बोला गया है कि तकनीक के जरिए ईयू को दो दिन में कामयाबी मिला है। इस बार सभी प्रश्न पत्रों की कोडिंग की गई थी। वायरल होते ही पता चल गया कि किस सेंटर से लीक हुआ है, सेंटर के किस रूम में लीक, इसका भी खुलासा हो गया। किस वहाँ पर जांच चला होगा तो किस रूम से लीक हुआ है वो यहाँ पर पता चल गया है। और यहाँ पर आपको जैसा कि पता चला है कि ज़्यादा जो शोर है वो फर्स्ट शिफ्ट का है, कि वहाँ पर फर्स्ट शिफ्ट का ही कॉपी बाहर आया है, सेकेंड शिफ्ट या थर्ड शिफ्ट का ऐसा कुछ नहीं बोला जा रहा है। लेकिन यहाँ पर जो सेकेंड शिफ्ट का भी कई सारे ऐसा बोला जा रहा है कि बहुत सारे वेबसाइट जो सोशल मीडिया है उस पर ये मूव कर रहा था कि वहाँ पर भी जो क्वेश्चन पेपर है उसको भी वहाँ पर वायरल हो रहा था, लेकिन थर्ड शिफ्ट का नहीं हुआ। तो यहाँ पर कहना यह है कि अगर कोई भी जो सेटर होंगे वहाँ पर सरगना जो होगा वो अगर सेट किया होगा तो उसका कैंडिडेट तो तीनों शिफ्ट में हो सकता है, फर्स्ट सेकंड शिफ्ट। ऐसा तो नहीं कि सिर्फ फर्स्ट शिफ्ट के लिए ही उसका कैंडिडेट होगा वहाँ पर, ऐसा नहीं हो। उसका जो कैंडिडेट होगा तो यहाँ पर जो एडमिट कार्ड जारी हुआ है वो तो आपका एग्जाम से दस दिन पहले यहाँ पर जारी हुआ था, तो दस दिन पहले हुआ है तो शिफ्ट तो उसी समय सभी स्टूडेंट को पता चला होगा कि उसका किस शिफ्ट में पड़ा है। तो एक जो सॉल्वर होगा तो उसको सॉल्वर को का जो कैंडिडेट माने कि अगर दस कैंडिडेट बीस कैंडिडेट होगा तो उसका किसी का फर्स्ट शिफ्ट में पड़ा होगा, किसी का सेकेंड में पड़ा होगा, किसी का थर्ड में पड़ा होगा। तो इसका तो माने कि इसमें भी होगा, इसमें भी कैंडिडेट होगा, इसमें भी होगा। तो उसको अगर वो पैसा लिया होगा तो तीनों का सेट करेगा। ऐसा तो नहीं कि सिर्फ वो ये सिर्फ फर्स्ट शिफ्ट वालों को सेट सेट करेगा, क्या उसको तो कैंडिडेट जिससे पैसा लिया सभी को निकालना होगा। तो यहाँ पर सिर्फ फर्स्ट शिफ्ट का कैंसिल नहीं होना चाहिए, बल्कि ऐसा है कि ये वायरल हो गया है तो सभी को पता चल गया है, इसका भी वायरल हुआ है लेकिन अभी इस पर पुष्टि नहीं हुआ है कि होगा कि नहीं, और इसका भी ये नहीं है। तो ऐसा बोला जाएगा कि सिर्फ फर्स्ट शिफ्ट का कैंसिल होगा, तो ऐसा नहीं होना चाहिए, तीनों शिफ्ट का होना चाहिए। ये हो सकता है कि इसका है कि मीडिया में बाहर आ गया है, वायरल हो गया है सोशल मीडिया पर, तो बोला जा रहा है कि हाँ ये लीक हो गया, लेकिन इस लोग का नहीं आया है। सेकेंड का तो मानिए कि मूव कर रहा है, लेकिन और थर्ड का अभी तक नहीं आया। तो ऐसा नहीं कि वो शिफ्ट अगर सेटिंग हुआ होगा तो तीनों में हुआ होगा, ये अलग बात है कि वो वायरल नहीं हुआ है। तो जो वायरल हुआ है, जो सामने आ गया है, तो उस पर सिर्फ सहमति बन रही है। तीनों का होना चाहिए, तो सभी शिफ्ट का यहाँ पर कैंसिल होना चाहिए। तो यहाँ पर आप लोगों को पता ही होगा कि लगभग दस लाख के स्टूडेंट यहाँ पर करीब स्टूडेंट ने फॉर्म फिलअप किया था। तो चलिए यहाँ पर क्या बोला गया है इसको हम लोग देखेंगे कि यहाँ पर देख सकते हैं कि आर्थिक अपराध इकाई यानी कि ई ओ यू ने बिहार कर्मचारी चयन आयोग की स्नातक स्तरीय संयुक्त प्रवेश परीक्षा के दौरान लीक हुए प्रश्न पत्र मामले का खुलासा एक दिन में ही कर दिया है। तो यहाँ पर इसके मुख्य आरोपी अजय कुमार को दबोचा गया है। तो यहाँ पर ये मुख्य आरोपी है, इसको दबोचा गया है। इतने कम समय में प्रश्न पत्र लीक होने से संबंधित सटीक जानकारी जुटाने में सबसे कारगर हथियार साबित हुआ कर्मचारी चयन आयोग का जो एडवांस सिस्टम, जो कोडिंग बोला जा रहा है, हर एक प्रश्न पत्र पर कोडिंग किया जा रहा है, हर एक सेंटर के नाम से कि ये कोड का इसी सेंटर पर जाएगा, उस तरह से कोडिंग किया जा रहा है। तो वो अच्छी है कि जल्द में पकड़ में आ जाता है, वो अच्छी बात है। यहाँ पर आगे देख सकते हैं कि ये बोला गया, लेकिन आगे क्या कार्रवाई होता है ये देखने वाली बात है कि जो भी और कहाँ तक उसका जो तार है कहाँ तक जुड़े हुए हैं उनको पकड़ ले तब बहुत बड़ी कामयाबी होगी। तो यहाँ पर आगे देख सकते हैं कि इस बार सभी आप लोग कमेंट करिएगा कि सभी शिफ्ट का कैंसिल होना चाहिए कि नहीं होना चाहिए, या फिर सिर्फ फर्स्ट शिफ्ट का होना चाहिए या फर्स्ट सेकंड का होना चाहिए, आप लोग कमेंट करके राय दे सकते हैं। आगे इसमें बोला गया है कि इस बार सभी प्रश्न पत्रों की कोडिंग इलेक्ट्रॉनिक सिस्टम से कुछ खास तरीके से की गई थी। इससे जब प्रश्न पत्र व्हाट्सएप पर सामने आया तो बीएसएससी के अधिकारियों ने एक घंटे में पता कर लिया कि इस प्रश्न पत्र का किस शहर के किस सेंटर में बांटा गया है। तो यहाँ पर कामयाबी के तौर पर ये देखा जा रहा है कि एक घंटे में यहाँ पर पता कर लिया गया है, ये कामयाबी के तौर पर देखा जा रहा है। लेकिन आगे क्या, कहाँ तक इसको तफ्तीश किया जाता है ये माने है जो उसका रूट है, जो भी कन जहाँ से मतलब मेन जो सेटिंग हुआ है रूट पे, वहाँ तक पहुँच पाते हैं कि नहीं पहुँच पाते हैं, ये देखने वाली बात है।
यहाँ पर देख सकते हैं कि थोड़ा तफ्तीश करने तफ्तीश करने के पर यहाँ तक जानकारी हो गई कि मोतिहारी स्थित परीक्षा केंद्र शांति निकेतन जुबली स्कूल है। कमरा नंबर 42 में इस प्रश्न पत्र का वितरण किया गया था, इस कोड का। तो यहाँ पर आगे बोला जा रहा है कि mastermind अजय कुमार के पिता अशोक कुमार जो हैं वो बेतिया थाना में दरोगा हैं। परीक्षा शुरू होने के 10 मिनट पहले वह परीक्षा केंद्र पहुंचा और हड़बड़ी का बहाना बनाकर चकमा देकर मोबाइल साथ में ले गया। तो ये यहाँ पर मेन कड़ी है। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि वो लास्ट समय में इंटर किया है कि वहाँ पर हड़बड़ी का बहाना बना दिया है कि कुछ वहाँ पर बनाया होगा कि जल्दी में है, लेट से गया होगा, इंटर किया होगा ताकि वो ज़्यादा उसका चेकिंग नहीं हो, तो इसलिए कारण से वो मोबाइल लेके अंदर चला गया, ऐसा यहाँ पर बोला जा रहा है। सभी सॉल्वर अब तक फरार हैं। मामले की जांच कर रही है आर्थिक अपराध इकाई ईओयू को विशेष टीम ने अजय कुमार से गहन पूछताछ की है कि जिसके बाद कई बातें सामने यहाँ पर देखने के लिए आई है कि अजय सिर्फ खुद को पास करने के कराने के लिए प्रश्न पत्र को वायरल किया था। अब ये तो सोचने वाली बात है। इसका किसी गैंग या अन्य स्थानों से चोरी करते पकड़े गए अभ्यर्थियों से अब तक कोई सीधा कनेक्शन नहीं मिला है। हालांकि इससे जुड़े सभी मामलों की जांच अभी जारी है। इस के बाद ही पूरा मामला स्पष्ट हो पाएगा कि फिलहाल प्रश्न पत्र सॉल्व करने वाले सभी लोग फरार हैं और इनका तलाश तेज़ी से चल रही है। इसको लेकर दूसरे भी दूसरे भी दूसरे दिन भी कई स्थानों पर छापेमारी यहाँ पर किया जा रहा है। और यहाँ पर आपको कुछ और यहाँ पर देखने किस तरह से यहाँ पर वायरल हुआ है, तो यहाँ पर देख सकते हैं कि मोबाइल बना फांस सरगना तक पहुंची जांच एजेंसी मोबाइल के जरिए। तो यहाँ पर देख सकते हैं क्या बोला गया कि ईओ की एडवांस तकनीक टीम यह भी पता लगाने में कामयाब रही कि परीक्षा के समय इस केंद्र में कितने मोबाइल नंबर उपयोग में थे। तो उस परिसर में जाँच किया गया कि वहाँ पर एक्टिव मोबाइल नंबर कितने थे उस परिसर में करीब सत्तर नंबर सामने आए थे। इसके बाद यह पता किया गया कि इसमें वीक्षक और मजिस्ट्रेट, पुलिसकर्मी समेत परीक्षा कार्य में तैनात अन्य कर्मियों को छोड़कर किन किन लोगों के मोबाइल नंबर हैं। इसी जांच में कमरा नंबर 42 में एक परीक्षार्थी के पास मोबाइल होने की इस बात सामने आई है। तो वहाँ पर ट्रैक किया गया कि उस दिन कितने मोबाइल जो सिग्नल है वहाँ से आ रहा था उस परिसर से, और कितने वहाँ के जो ऑथराइज्ड पर्सन हैं, जैसे कि वीक्षक वगैरह रहते हैं, पुलिसकर्मी जो भी तैनात हैं, उनको माइनस करके वहाँ पर देखें कि जो एक्स्ट्रा जिसका वहाँ पर कोई मतलब नहीं रहना चाहिए लेकिन वो नंबर एक्टिव है, तो उससे यहाँ पर पकड़ में आया है। इसी जांच में कमरा नंबर 42 में एक परीक्षार्थी के पास मोबाइल होने की बात सामने आई। इसके बाद अन्य स्तर पर भी की गई तहकीकात में अजय के पास से ही प्रश्न पत्र लीक होने की बात की पुष्टि हुई है। एडवांस तकनीक प्रणाली की बदौलत ही सरगना पकड़ में यहाँ पर पकड़ में सफलता मिली है। आगे यहाँ पर आपको बोला गया है।
इसमें कि 10 मिनट पहले परीक्षा के सेंटर पर पहुंचा अजय, हड़बड़ी दिखाकर मोबाइल लेकर घुस गया। तो यहाँ पर हड़बड़ी के कारण ये लेके गया है, इसका पूरा अपना प्लानिंग था। यहाँ पर अजय ने नहीं, सॉल्वर ने वायरल किया था प्रश्न पत्र। तो यहाँ पर माने कि मीडिया में आ गया बात, आपका वायरल हो गया सोशल मीडिया पर, तब आप बोल रहे हैं कि फर्स्ट शिफ्ट का यहाँ पर कैंसिल होना चाहिए, लेकिन यहाँ पर सभी शिफ्ट का कैंसिल होना चाहिए क्योंकि एक सेटर का सभी शिफ्ट में वहाँ पर कैंडिडेट होंगे, फर्स्ट सेकेंड और थर्ड। तो यहाँ पर ये वायरल हो गया तो इसलिए इसका ज़्यादा हाईलाइट हो गया है मुद्दा। इस लोग का भी तो यहाँ पर कैंडिडेट बैठा होगा तो उन लोग का वायरल उतना नहीं हुआ है, तो इसलिए बोला जा रहा है। सेकेंड का भी ऐसे बोला जा रहा है, कई जगह मूव कर रहे हैं, उनका भी क्या था क्वेश्चन पेपर, लेकिन फर्स्ट शिफ्ट ज़्यादा हाईलाइटेड है अभी। तो यहाँ पर आगे क्या बोला गया है कि ये जांच में यह भी पता चला है कि अजय ने भाई विजय के अलावा अन्य किसी को प्रश्न पत्र नहीं भेजा था। विजय ने भी सिर्फ सॉल्वरों को ही इसे भेजा था, मतलब सॉल्व करने के लिए भेजा होगा। इन दोनों ने किसी गैंग को इस सप्लाई नहीं किया था, लेकिन इनके सॉल्वर ने ही कुछ व्हाट्सएप ग्रुप ने इस ट्रांसफ़र किया था, व्हाट्सएप ग्रुप में इसे ट्रांसफ़र किया था। तो व्हाट्सएप ग्रुप में गया होगा तो, तो बहुत सारे लोगों के पास गया होगा। यहाँ से यह वायरल हुआ है। विजय परीक्षा नहीं दे रहा था, लेकिन अपने परीक्षार्थी भाई अजय को पास कराने के लिए बाहर से सेटिंग करने में जुटा था। तो ये आपको यहाँ पर देखने के लिए मिल रहा है कि किस तरह से पूरा कहानी आपको समझ में आ गया कि किस तरह। लेकिन ये चीज़ है कि अगर उसने मोबाइल अंदर ले गया है, अगर मोबाइल अंदर ले गया है तो यहाँ पर अगर उसने फ़ोटो क्लिक भी कर लिया तो वहाँ पर तो जैमर वगैरह लगे हुए हैं, तो जैमर के उससे बचते हुए उसने किस तरह से वहाँ पर व्हाट्सएप पर भेजा है, ये सोचने वाली बात है। ये आपको देखिए, जब भी इसके बारे में अपडेट आएगा तो आप सभी के साथ यहाँ पर शेयर किया जाएगा कि वो किस तरह से उसको भेजा है, तो उसको भी देखने वाली बात है। यहाँ पर आगे आप देख सकते हैं कि इसमें इसे 10-10 लाख में यहाँ पर बताया जा रहा है कि 10-10 लाख में इस पेपर को बेचा गया है। यहाँ पर आप देख सकते हैं बोला जा रहा है कि परीक्षा में पास होने के लिए 10 लाख रुपए देना था, इसमें पास कराने का यहाँ पर 10 लाख रुपया लिया गया था। परीक्षा में पास होने पर उसे 10 लाख से अधिक रुपए देने को कहा गया था। इसी तरह आरा समेत अन्य शहरों के परीक्षा केंद्रों से गिरफ्तार अभ्यर्थियों की भी दूसरे गैंग से उत्तर उपलब्ध कराने को झांसा देकर रखा। तो यानी कि ये आपको अन्य शहरों का या आरा का भी बताया जा रहा है कि वहाँ का भी कुछ जो स्टूडेंट हैं उनको भी गैंग में ये गैंग के द्वारा उनको पास कराने का ये लिया गया था, जिम्मा लिया गया था, पैसा 10 लाख रुपए में डील हुआ था। इन रैकेटों में इस बात की भी आशंका जताई जा रही कि इनके संबंध अजय कुमार के सॉल्वर गैंग से हो सकते हैं। इसकी बदौलत ही इन्हें कई अभ्यर्थियों को परीक्षा में पास कराने का भरोसा दे रखा था। हालांकि इस पूरे मामले की गहराई से तफ्तीश की जा रही है, इसके बाद ही पूरी स्थिति स्पष्ट हो पाएगी, तभी पता चल पाएगा कि इन रैकेटों का आपस में कनेक्शन है या नहीं, कहाँ तक इसका कनेक्शन है। यहाँ पर आपका एक यहाँ पर देख सकते हैं यहाँ पर कुछ अन्य गैंग का भी पता चला है, लेकिन यहाँ पर देख सकते हैं कि ये जो अजय कुमार था वो किसी दरोगा हैं, उनके बेटा हैं। तो यहाँ पर दरोगा पिता नहीं जानता था, इसके बारे में ऐसा बोला जा रहा है कि इनके हो सकता है नहीं जानकारी होगा, ये अब क्या कर रहा है नहीं कर रहा है, तो ज़रूरी नहीं कि उसके गार्जियन को पता ही हो। तो ये यहाँ पर बोला गया है कि दरोगा पिता नहीं जानता था कि बेटे अजय की करतूत। तो यहाँ पर आपका यह बोला जा रहा है, वो तो जाँच का विषय है कि आगे क्या है। तो यहाँ पर पहले देख सकते हैं कि मुख्य अभियुक्त प्रश्न पत्र की फोटो खींचकर भेजने में कामयाब रहा, लेकिन इसने किस तरह से भेजा ये सोचने वाली बात है, क्योंकि वहाँ तो जैमर लगा हुआ था। तो फोटो क्लिक करने के बाद अगर मोबाइल लेकर चला भी गया, फोटो क्लिक भी कर लिया है, लेकिन उसको उस परिसर से बाहर आना, अगर इस परिसर में है, कॉलेज है, तो यहाँ पर तो जैमर काम कर रहा है, तो इससे आपको कम से कम सौ दो सौ मीटर के दूर डिस्टेंस जाइएगा, तभी वहाँ पर माने कि उसके रेंज से बाहर कम से कम जाना है, तभी वो जा सकता है। तो ये, ये किस तरह से भेजा गया है ये सोचने वाली बात है। यहाँ पर आगे बोला गया है कि सेटिंग के धंधे में कुछ अन्य गैंग का भी पता चला है। गिरफ्तार हुए अभ्यर्थियों से भी अलग अलग पूछताछ की गई है, इनसे कई बातें सामने आई है। पटना के खेमी चक, यहाँ पर देख सकते हैं, पटना के खेमी चक की यहाँ पर बात की जा रही है कि खेमी चक से गिरफ्तार जीतू पासवान का परीक्षा केंद्र पूर्णिया में था। उसके पास से हाथ में चिपकाया हुआ हाईटेक ब्लूटूथ डिवाइस मिला है। देखिए यहाँ पर डिवाइस मिला। जीतू को किसी दूसरे गैंग ने इस डिवाइस को देखकर देकर भेजा था कि उसे उत्तर लिखवा दिया जाए। तो यहाँ पर एक डिवाइस का भी यहाँ पर मामला आ रहा है, हाईटेक ब्लूटूथ डिवाइस। तो इसके माध्यम से यहाँ पर अब यहाँ पर एक जो बोला गया है कि क्या बोला गया है कि B P B S S C paper leak मामले में मुख्य अभियुक्त अजय कुमार के पिता अशोक कुमार बेतिया थाने में दरोगा के पद पर तैनात है। पिता की ड्यूटी बेतिया के एक परीक्षा केंद्र पर लगी थी। अब तक की जांच में यह बात सामने आई है कि उनके बेटे की करतूत के बारे में उन्हें कोई जानकारी नहीं थी। ये लोग मूल रूप से सुपौल जिले के रहने वाले हैं। इससे पहले अजय ने वन एवं पर्यावरण विभाग की एक परीक्षा में भी परीक्षा केंद्र के अंदर मोबाइल ले जाने की कोशिश की थी। तो देखिए ये पीछे से भी इनका मतलब कि उस तरह का ये व्यवहार रहा है, ये पता चला है। लेकिन वह पकड़ा, लेकिन वह पकड़ा गया, परंतु इस बार वह अपनी चालाकी में सफल रहा। वो मतलब वहाँ पर ले जाने का कोशिश किया था, लेकिन वो सेंटर पर पकड़ में आ गया था, लेकिन इस बार पकड़ में नहीं आया, सेंटर के अंदर वो ले जाने में सफल रहा। इस बार वह पहली बार पहली पाली में इस परीक्षा शुरू होने के निर्धारित समय से 10 बजे से ठीक 10 मिनट पहले परीक्षा केंद्र पर पहुँचा और हड़बड़ी में उसकी जांच ठीक से नहीं हो पाई। तो ये मुख्य कड़ी है कि उसने 10 मिनट पहले वहाँ पर जो लास्ट समय में बैठे रहते हैं कि एकदम लास्ट समय में जाना है वहाँ पर ताकि, ताकि चेकिंग नहीं होगा सही से, क्योंकि टाइम होने वाला रहता है, तो जल्दी में सोचा, सोचा जाता है कि जल्दी से इसको भेज दिया जाए, तो उसी का, उसी का यहाँ पर लाभ उठा लिया गया है। और वह चकमा देकर मोबाइल लेकर अंदर चला गया। उसने छोटे मोबाइल को अपने पास छिपा कर रखा था, जिससे वह पकड़ में नहीं आया। वीक्षक से बचकर प्रश्न पत्र की फोटो खींचकर इसे भाई को भेजने में कामयाब रहा। वीक्षक के तौर पर काम कर रहे अजय के मोतिहारी में मौजूद परीक्षा केंद्र शांति निकेतन जुबली स्कूल शिक्षक सचिन ज्योति से पूछताछ और उनके मोबाइल की अब तक की हुई तकनीकी जांच से पता चला कि अजय से कोई सीधा कनेक्शन नहीं है। इस मामले में आगे की जांच चल रही है, इसके बाद स्थिति साफ हो जाएगी। तो अभी यहाँ पर जांच चल रहा है, देखिए जांच कहाँ तक जाता है। तो यहाँ पर जब तक आप रूट को नहीं पकड़िएगा, जहाँ से मेन जो सेटिंग किया गया है तो उसको नहीं पकड़िएगा, तब तक आगे भी ये होता रहेगा। जैसा कि आप लोग देख रहे हैं कि BPSC का भी लीक हो गया है, हो गया था आपका 67 का जो हुआ था तो उसमें लीक हो गया था, लेकिन बहुत सारे उसमें पकड़ में आए, लेकिन फिर बाद में उनको सुना जा रहा है कि छोड़ दिया गया है, क्या किया गया है वो तो आगे जांच पता ही नहीं चल रहा है कि कहाँ तक गया है, किसकी किसको ये किया गया है। शुरू में जब मुद्दा हाईलाइट था उस समय तक तो पूरा ये दिख रहा था मीडिया में कि, कि एकदम पूरा कि इसको पकड़ा जा रहा है, उसको पकड़ा जा रहा है, लेकिन सुनने में आ रहा था। लेकिन इसका जांच कहाँ तक जाता है, सही तरीके से अगर नहीं किया जाएगा तो फिर मानिए कि जो भी स्टूडेंट ने परेशानी के साथ जाते हैं वहाँ पर एग्ज़ाम देने, उससे भी ज़्यादा बात है कि उनका ईयर बर्बाद हो रहा है। वो एक एक साल, दो दो साल, कोई छः छः सात सात साल से वहाँ पर तैयारी करते हैं, उसके बाद इनका मतलब कि इस तरह का काम हो जाने से फिर वहाँ पर उनका लाइफ पूरा चौपट हो जाता है। तो आप लोग यहाँ पर कमेंट करिएगा, कर सकते हैं कि आपको तीनों कौन कौन शिफ्ट का यहाँ पर एग्ज़ाम कैंसिल होना चाहिए, पहला, दूसरा या फिर तीनों शिफ्ट का होना चाहिए, या फिर सिर्फ पहला का होना चाहिए। तो दोस्तों जैसे ही कोई नेक्स्ट अपडेट आएगा आपको द Exam Times को ऑफिशियल Youtube Channel एवं Telegram चैनल पर भी देखने के लिए मिल जाएगा। Telegram चैनल से जुड़ना चाहते हैं तो आपको इसी वीडियो के कमेंट सेक्शन में लिंक दिया गया है, सभी आप लोग वहाँ पर जाकर जुड़ सकते हैं।